हेलो दोस्तों, अगर आपको भी पनीर खाना बहुत पसंद है तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक paneer roll की recipe, या आप इसे वेज रोल भी कह सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस ये paneer roll बनता है। आज इस paneer roll को मैं आपको बिल्कुल सिंपल इंग्रेडिएंट्स के साथ बताने वाली हूँ, जो कि हमारे घर में इजीली हमको मिल जाते हैं। तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं फटाफट से इसको। सबसे पहले मैं यहाँ पर लूँगी मैदा। यहाँ पर मैं दो तिहाई कप से पूरे दो कप मैदा ले रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पर एक कप मैदा और एक कप गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं। बिल्कुल थोड़ा सा मैं यहाँ पर नमक डाल रही हूँ। इन दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा मोइन के लिए मैं यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। तो एक टेबल स्पून के करीब मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे आटे में। जब ऑयल आटे में अच्छे से मिक्स हो जाए, उसके बाद आपने इसका एक सॉफ्ट सा डो बना के रेडी करना है। तो आप इसमें धीरे धीरे पानी ऐड करें और इसका डो आपने बना के रेडी करना है। मैदे के डो को हम हमेशा गेहूँ के आटे से ज़्यादा टाइट रखते हैं। तो मैंने यहाँ पर इसका आटा लगा लिया है। अब इसको 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ेंगे। तब तक हम अंदर के रोल की जो स्टफिंग है उसकी तैयारी कर लेते हैं। स्टफिंग के लिए मैं यहाँ पर प्याज का यूज़ कर रही हूँ, जिसे मैंने लंबाई पे काटा है, और 200 ग्राम मैंने यहाँ पर पनीर लिया है, जिसको मैंने क्यूब्स में कट किया है। आप अपने मन चाहे तरीके से पनीर को कट कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर हरी शिमला मिर्च ली है। आप चाहे तो रेड वाली, येलो वाली, जो आपके पास हो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर ले सकते हैं। आप चाहे तो गाजर भी ऐड कर सकते हैं, जिसे आप लंबा लंबा कट कर लें। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे कैसा बनाते हैं। तो आटे को रखे हुए 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको अच्छे से मसल लेते हैं एक बार। उसके बाद हम इसकी यहाँ पर लोइयाँ बनाएंगे। आप देखेंगे कि आटा पहले से ज़्यादा सॉफ्ट हो चुका है, इसलिए मैंने आपसे बोला था कि इसका आटा आपने थोड़ा सा टाइट लगाना है। आपने इसका आटा बिल्कुल भी गीला नहीं करना है। अब आप यहाँ पर इसको लोइयों में डिवाइड कर लीजिए। तो मैंने थोड़ा सा लोइयों का शेप बड़ा रखा है, मतलब हम जितना रोटी का रखते हैं उससे मैंने थोड़ा सा बड़ा रखा है। तो इस आटे से मैं चार लोइयाँ बना रही हूँ। तो इस लोई में हम थोड़ा सा सूखा हुआ मैदा लगाएंगे और इसको हम रोटी की तरह अच्छे से बेल लेते हैं। अब आपने नोटिस किया होगा कि जब आप मैदे को ऐसे बेलते हैं ना, तो ये अंदर की तरफ को श्रिंक होने लग जाता है। तो आप इसको जितना पतला हो सके उतना पतला करिएगा। उसके बाद अब इसके ऊपर से आपने थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा लेना है। उसके बाद आप इसको एक कोने से उठाते हुए कुछ इस तरीके से, जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ, ऐसे करेंगे तो आपका बिल्कुल लच्छा पराठा बनके रेडी होगा। तो आप ऐसे उठा के बाद में उसको आराम से अच्छे से प्रेस भी करें, तभी उसमें जो लच्छे पराठे में लेयर्स आती है ना, वो तभी आएंगी। उसके बाद आपने एक साइड से इसको ऐसे गोल घुमाना है और दूसरी साइड को आपने इसको इसके ऊपर ऐसे अच्छे से लॉक कर लेना है ताकि ये खुले नहीं। अब इसके ऊपर से थोड़ा सा सूखा हुआ आटा लगाएँगे। पहले मैं इसे हाथ से अच्छे से प्रेस कर रही हूँ और थोड़ा सा मैंने इसको बेल लिया है। अब थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया। और बिल्कुल अब रोटी की तरह इसको बेल लेंगे हम। रोटी की तरह बिल्कुल पतला नहीं करना है, हल्का सा मोटा रखेंगे। और रोटी को बना के हम एक ऐसी प्लेट में रख देंगे क्योंकि अभी हम इसको नहीं सेकेंगे। पहले इसके अंदर की जो स्टफिंग है उसे बनाएँगे। तो रोटी तो मैंने बना ली है, अब हम इसकी स्टफिंग बनाते हैं, जिसके लिए मैंने पैन में ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। उसके बाद मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा, जिसे मैंने यहाँ पर चटकने तक का वेट किया है। एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाला है, जिससे इस स्टफिंग में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो जो लहसुन होता है उसे आप अच्छे से कद्दूकस या पीस लीजिए। लहसुन को बस थोड़ी ही देर के लिए आपने पकाना है। उसके बाद प्याज और शिमला मिर्च को इसमें ऐड कर दीजिए और पहले के दो मिनट तक आपने इसको अच्छे से पकाना है। तो पकाने से पहले मैं इसमें डाली हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक डालने से क्या होता है ना, सब्जियाँ जल्दी से पकने लग जाती हैं। तो नमक को मैंने मिक्स कर लिया है और इसी टाइम पे मैं यहाँ पर डाली हूँ आधा टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें और अब हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। तो ऐसे ही आपने हाई फ्लेम पे ही इसको छोड़ना है तो ढक्कन लगा लीजिए और दो मिनट के लिए ऐसे ही पकने के लिए छोड़ें। दो मिनट बाद हम देखेंगे कि सब्ज़ियाँ हल्की फुल्की अब पक चुकी हैं। तो इसी टाइम पे मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस, आधी छोटी चम्मच चिली फ्लेक्स और एक चौथाई छोटी चम्मच ऑरिगेनो। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पनीर मसाला भी डाला था। अगर आपके पास ना हो तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हैं। सब चीज़ों को मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर अब ऐड कर देंगे पनीर को। पनीर को आपने लास्ट में ही ऐड करना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बस एक मिनट के लिए और पकाएँगे और आप देख सकते हैं स्टफिंग बिल्कुल तैयार है अब। अभी आपको साइड में यहाँ पर बबल्स दिख रहे होंगे थोड़े थोड़े तो इसमें हल्का हल्का पानी है जिसे हम सुखाएँगे नहीं, क्योंकि खाने में ये बिल्कुल जूसी लगना चाहिए। तो बस इतना ही पकाएँगे। गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके इसे अब हम साइड रख देते हैं। और अब हम फटाफट से रोटियों को सेक लेते हैं। तो एक साइड से हम रोटी को एक मिनट के लिए सेक देंगे। उसके बाद अब हम इसे पलट लेते हैं। तो रोटी थोड़ी सी साइड में चले गई है तो हमने इसको बीचों बीच में रखना है ताकि जो रोटी है वो हर कोने से अच्छे से पक जाए। इसके ऊपर मैंने रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर लिया है। अब दूसरी साइड में भी हम रिफाइंड ऑयल लगा लेते हैं। आप चाहे तो यहाँ पर घी भी लगा सकते हैं। अब आपने इसको ऐसे अलटते पलटते हुए अच्छे से पका लेना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये कहीं कहीं पर से कच्ची रह रही है। जब रोटी अच्छे से पक जाए तब आप इसको एक प्लेट में ऐसे निकाल लीजिए और बाकी सारी रोटियों को भी आपने इसी तरीके से बना लेना है। अब एक रोटी लेंगे, उसके ऊपर से मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा पिज़्ज़ा सॉस। आप मेयोनीज भी लगा सकते हैं साथ ही साथ। और जो स्टफिंग हमने बना के रखी थी उसको इसके ऊपर बिल्कुल सेंटर में रख देंगे ताकि हम इजीली इसका रोल बना सकें। अब आपने रोटी को एक साइड से ऐसे और दूसरी साइड से ऐसे करते हुए इसका रोल बना लेना है। अब इसको सिक्योर करने के लिए मैं यहाँ पर लगा रही हूँ टूथपिक। रेस्टोरेंट वगैरह में तो ऐसे फॉइल पेपर के अंदर इसको कवर करके मिलता है तो आप वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन हम तो इसको घर के लिए बना रहे हैं तो मैंने ऐसे ही इसको टूथपिक से कवर कर लिया है। और देखिए बिल्कुल बढ़िया ये बन चुका है। आप देख सकते हैं रोटी में बहुत ही बढ़िया लेयर आई हुई है। इसी तरीके से हम सारे रोल्स को बना के रेडी करेंगे। बहुत ही बढ़िया ये लगता है। खाने में ये बहुत ज़्यादा डिलीशियस भी होता है और पेट भी इससे अच्छे से भर जाता है। तो आप बच्चों को इस तरीके से ऐसे सर्व कर सकते हैं। वैसे में क्या होता है, बच्चों को लगता है कि यार ये तो बहुत ही नई नई चीज़ है, तो बच्चे इसको आसानी से खा भी लेंगे और ये होता भी बहुत हेल्दी है। तो अगर आपको मेरे एफर्ट्स अच्छे लगे हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके आप Rastogi Kitchen के मेंबर बन जाएंगे। और आप मुझे Instragram और Facebook में भी फॉलो कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। प्लीज़ कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा आपको recipe कैसी लगी और आपके लिए नेक्स्ट recipe मैं कौन सी लेके आऊँ। आपके साथ मैंने बेसन भुजिया की भी recipe शेयर की है, जो आपको अभी स्क्रीन में दिख रही है। इसमें टैप करें और जाके इसको भी देखें, बहुत बढ़िया है। आराम से आप इसको स्टोर भी कर सकते हैं। सारी टिप्स और ट्रिक्स मैंने इसमें बताई हुई हैं, तो इसको भी वॉच करें।